राज कपूर साहब अपनी महत्वपूर्ण फिल्म श्री 420 के गाने की शूटिंग कर रहे थे और एक गाना भी काफ़ी पॉपुलर हुआ, बल्कि अमर ये गाना है मुड़ मुड़ के ना देख मुड़ मुड़ के। राज कपूर साहब जब इस गाने की शूटिंग कर रहे थे तो इसकी शूटिंग को उन्होंने cancel किया, वो भी रफ़ी साहब के गाने के कारण। अब मुड़ मुड़ के ना देख गाने का किस्सा रफ़ी साहब के गाने से कैसे कनेक्ट करता है ये आज मैं आपको बताऊंगा। बड़ा इंटरेस्टिंग ये किस्सा है, बने बने रहिएगा वीडियो के एंड तक मेरे साथ। दोस्तों चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। नमस्कार, मैं महेश कोहली BOLLYWOOD sangeet ke safar se। दोस्तों ये किस्सा है राज कपूर साहब की दरिया दिली का। राज कपूर जब आर के स्टूडियो में अपनी फिल्म श्री 420 के गाने मुड़ मुड़ के ना देख की शूटिंग कर रहे थे तो होता क्या है, जब वो इस गाने को शूट कर रहे थे तो उनके स्टूडियो के बाहर उनसे एक व्यक्ति मिलने के लिए आता है जिसको गार्ड रोक रहे थे, राज कपूर से मिलने नहीं वो दे रहे थे। मगर जब राज कपूर की यूनिट के कुछ लोगों ने उनको देखा तो उनको हैरानी हुई। ये व्यक्ति कोई आम व्यक्ति नहीं था, बल्कि ये राज कपूर के सीनियर एक्टर थे, बल्कि उस दौर के लेजेंड एक्टर थे। जब आर के यूनिट के लोगों ने उस व्यक्ति को पहचाना तो वो उसको राज कपूर के पास लेकर के आ गए स्टूडियो के अंदर और राज कपूर से उसको मिलवाया। राज कपूर ने देखा, राज कपूर भी हैरत में, इतने बड़े एक्टर का ये हाल। राज कपूर उनको तुरंत पहचान गए। तो राज कपूर ने उनको खाना वाना खिलवाया और उसके बाद उस एक्टर ने राज कपूर को बताया कि वो बड़े खस्ता हाल में है और उनको राज कपूर की फिल्म में कोई छोटा मोटा काम चाहिए, कोई छोटा मोटा रोल चाहिए, चाहे वो एक्स्ट्रा का रोल हो या फिर किसी जूनियर आर्टिस्ट का रोल हो। अब राज कपूर को हैरानी हुई, इतने बड़े एक्टर को कैसे जूनियर का काम या किसी या किसी एक्स्ट्रा का काम दे दे। राज कपूर ने उनको कहा अगर वो बतौर उनको जूनियर आर्टिस्ट या एक्स्ट्रा आर्टिस्ट उनको लेते हैं तो ये उनकी तौहीन होगी, यानी उस एक्टर की तौहीन होगी। राज कपूर ऐसा नहीं चाहते। मगर राज कपूर ने उनको आश्वासन दिया कि उनके लिए वो कुछ ना कुछ ज़रूर करेंगे। खैर उस दिन ये बात आई गई होगी, वो एक्टर चले गए राज कपूर के स्टूडियो से और राज कपूर ने उस दिन मुड़ मुड़ के ना देख गाने की शूटिंग की और अगले दिन भी मुड़ मुड़ के ना देख गाने की शूटिंग होनी थी। अगर राज कपूर को काफी चिंता हुई उस एक्टर के बारे में जो उनके सीनियर एक्टर थे, ठीक, राज कपूर को लगा यार इंडस्ट्री का कोई भरोसा नहीं, अप डाउन चलते रहते हैं, ना मालूम किसके साथ कब क्या हो जाए। राज कपूर को लगा उनको उस एक्टर की मदद करनी चाहिए। राज कपूर ने एक फैसला लिया। यही वो वक्त था जब श्री 420 की शूटिंग के अलावा राज कपूर साहब की एक और बड़ी फिल्म पर काम हो रहा था तो राज कपूर साहब ने सोचा इस फिल्म के गाने की वो सिचुएशन निकालेंगे और ये गाना वो उस एक्टर पर पिक्चराइज करेंगे। उस फिल्म के काफी गानों की रिकॉर्डिंग्स राज कपूर साहब कर चुके थे और यही वो गाना था जिसको रफ़ी साहब ने गाया था। तो राज कपूर ने फैसला ले लिया रफ़ी साहब का ये गाना वो इसी एक्टर पे पिक्चराइज करेंगे। और अगले दिन जब मुड़ मुड़ के ना देख का शूट होना था, राज कपूर ने मुड़ मुड़ के ना देख की शूटिंग को cancel किया और उस एक्टर को बुलवाया और उस एक्टर को बताया कि उनकी जो फिल्म है श्री 420 से अलग बन रही है, उसमें रफ़ी साहब का एक गाना है जो वो उस एक्टर पर पिक्चराइज करेंगे। उस एक्टर को राहत मिली और राज कपूर ने अपनी उस फिल्म का गाना उस एक्टर पर पिक्चराइज किया जिसको रफ़ी साहब ने गाया था। जब ये गाना अच्छी तरह से शूट हो गया, इस गाने की शूटिंग पूरी हो गई, राज कपूर ने उस एक्टर को कहा वो उनके कद के मुताबिक तो उनको कुछ नहीं दे सकते, हाँ उनकी वो थोड़ी मदद ज़रूर कर सकते हैं। और राज कपूर ने ये कहते हुए उस एक्टर के हाथ में एक लिफाफा थमाया और जब उस एक्टर ने वो लिफाफा खोलकर देखा उनको काफ़ी हैरत हुई। उस लिफाफे के अंदर 25,000 थे। अब आप लगा लीजिए फिफ्टीज़ के शुरुआत की ये बात है, 25,000 की वैल्यू क्या होगी। जी हाँ, ये एक्टर कौन थे? ये एक्टर थे मूक फिल्मों के, साइलेंट फिल्म्स के ये लेजेंड एक्टर रह चुके थे। इन, इनका नाम था मास्टर निसार। और राज कपूर साहब की जो फिल्म बन रही थी श्री 420 के साथ साथ ये फिल्म थी बूट पॉलिश, जो 1954 में आई थी। और वो गाना रफ़ी साहब का जो था वो गाना था
तुम्हारे हैं तुमसे।
तुम्हारे हैं तुमसे दया मांगते हैं, जो रफ़ी साहब ने आशा भोसले जी के साथ गाया था। और इस गाने का म्यूजिक shankar jaikishan ने दिया था, इसको लिखा था शैलेंद्र साहब ने। अगर आप इस गाने का वीडियो देखेंगे, पिक्चराइजेशन देखेंगे तो आपको लगेगा रफ़ी साहब ने कितनी खूबसूरती से इस गाने को गाया है। बिल्कुल रफ़ी साहब ने उस आवाज़ में रिकॉर्ड किया, शायद इस कैरेक्टर पे वो फिट बैठती थी। और यहाँ पर राज कपूर साहब की भी तारीफ करनी पड़ेगी, किस खूबसूरती से उन्होंने इस एक्टर पे ये गाना पिक्चराइज किया, मास्टर निसार पे ये गाना पिक्चराइज किया और ये गाना भी अमर हो गया। उसके बाद मास्टर निसार को काफ़ी काम मिला और इसका जरिया बने राज कपूर साहब। राज कपूर साहब ने उन्हें बूट पॉलिश में काम दे करके जो किया वो अपने आप में नायाब बात थी। तो दोस्तों ऐसे भी किस्से हुए, ऐसे किस्से मैं आपके लिए लेकर के आता रहूंगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो महेश कोहली को दीजिएगा इजाजत। Good bye, good luck and take care.